दोस्तों, साल का सबसे बड़ी एकादशी देवउठनी एकादशी भगवान विष्णु को समर्पित होती है। माना जाता है इस दिन भगवान विष्णु का व्रत करने से और उनकी पूजा करने से सभी पापों का नाश हो जाता है और मनचाहे वरदान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इसी दिन किया जाने वाला गुरु जी द्वारा बताया गया एक दीपक वाले उपाय आप लोगों को जरूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यह एक ऐसा उपाय है जो कि हर समय कभी नहीं किया जाता है। देखिए, ये दिन इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है। देखा गया है कभी-कभी बड़े-बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होती है, वह एकादशी के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। अगर आप लोग भी इस उपाय को देवउठनी एकादशी के दिन करना चाहते हैं तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन लेना, उसके बाद करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को बहुत ही विशेष माना जाता है। इसे देवउठनी एकादशी, देव प्रबोधिनी एकादशी और देवत्थान भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यता है कि कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी से भगवान विष्णु चार महीने के योग निद्रा से जागते हैं, इसलिए इस दिन देवउठनी एकादशी का पर्व मनाया जाता है। इस दिन से शुभ और मांगलिक कार्य शुरू होते हैं। इस शुभ तिथि पर साधक व्रत करते हैं और विधिपूर्वक भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं, साथ ही विशेष चीजों का दान करते हैं। मान्यता है कि इस एकादशी व्रत को करने से जातक को सभी तरह के पापों से छुटकारा मिलता है, साथ ही शुभ फल की प्राप्ति होती है। इस साल कार्तिक माह में आने वाली शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का आरंभ 11 नवंबर को शाम छह बज के छियालीस मिनट मिनट से हो रहा है, जिसका समापन अगले दिन 12 नवंबर को दोपहर बाद चार बज के चार मिनट मिनट पर होगा। ऐसे में उदयातिथि के आधार पर 12 नवंबर 2024 को देवउठनी एकादशी का व्रत रखना शुभ रहेगा। खास बात यह है कि इस बार देवउठनी एकादशी के अगले दिन 13 नवंबर 2024 को तुलसी विवाह है। इस दिन कोई भी मांगलिक कार्य करना शुभ रहता है। देवउठनी एकादशी के व्रत का पारण 13 नवंबर 2024 को प्रातःकाल छह बज के बयालीस मिनट मिनट से लेकर सुबह आठ बज के इक्यावन मिनट मिनट के बीच करना शुभ रहेगा। देवउठनी एकादशी पर पूजा अर्चना के साथ ही व्रत रखने से जीवन में खूब सुख समृद्धि सकारात्मकता आती। इस शुभ मुहूर्त में भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा करने व व्रत रखने से जीवन में आने वाले सभी कष्ट दूर हो जाएंगे।
बिगड़ते काम भी अपने आप बन जाएंगे। यदि आप इस व्रत की पूजा के समय विष्णु जी को तुलसी के पत्ते अर्पित करते हैं तो आपके सारे पाप मिट जाएंगे। दोस्तों, हम आपको यहाँ पर बता दें कि यह जो एक दीपक वाले जो उपाय है, यह उपाय गुरु जी ने अपनी अभी की कथा में ही बताया है और इस उपाय को करने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की दुख और समस्या क्यों न चल रही हो, आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि यह समस्या किस कारण से चल रही है। उसका कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे पितृ दोष हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोष भी हो सकता है और भी बहुत तरह के दोष होते हैं, कुछ भी हो सकता है। पर आपको इस उपाय को करने के लिए अपने दोस्त को पता लगाने की भी जरूरत नहीं है। आपके घर में किस कारण से इतनी दुख और परेशानी आ रही है वह भी आपको पता लगाने की जरूरत नहीं है। इस एक दीपक वाले उपाय को आप लोगों को कर लेना है, क्योंकि इसी एकमात्र उपाय को करने से आपके पूरे घर परिवार में सुख और शांति हो जाएगी। आपके घर में अच्छे अच्छे काम होने लगेंगे, आपकी जो भी मनोकामना होगी वह भी धीरे धीरे करके पूर्ण होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों, अब इस उपाय को करने के समय है ये भी आप लोग जान लीजिए। देखिए, इस एक दीपक वाले उपाय को करने का जो समय है वो सीधी सी बात है, सुबह का समय है, प्रातःकाल का समय है। वैसे दोस्तों, देवउठनी एकादशी पूरे दिन मंदिर खुले रहते हैं, पूरे दिन आप लोग उपायों को भी कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि देवउठनी एकादशी के दिन भगवान भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी पूरे दिन अपने मंदिर में बैठे रहते हैं कि कौन भक्त आएगा, कौन हमारे हमको प्रसन्न करेगा और हम कब उसकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी इतना कुछ प्रदान करते हैं जितने की हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आप लोगों को इस मौके को तो अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। तो अब हम समझते हैं दोस्तों, यह एक दीपक वाले उपाय आखिर आप लोगों को करना कैसे है। देखिए, विशेष रूप से कोशिश करना इस उपाय को आप देवउठनी एकादशी पर सुबह सुबह कर लो, पर किसी कारणवश न कर पाओ तो फिर थोड़ी लेट भी कर सकते हो, है ना। और पहली मुख्य कोशिश आपकी यही होनी चाहिए कि घर की जो माता बहन होती है उनमें से कोई एक ये वाला उपाय करे। मतलब कि अगर माता बहन उपस्थित न भी हो तो उस स्थान पर फिर घर का कोई बड़ा जो पुरुष हो वह भी इस उपाय को कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर घर के सभी सदस्य ऐस को इस वाले उपाय को करने की जरूरत नहीं है। घर का कोई एक मुख्य सदस्य भी इस उपाय को करेगा तो उस इस उपाय को करने का फल उसके पूरे घर परिवार को जरूर मिल जाएगा। तो देखिए, एक दीपक वाले उपाय है तो सीधी सी बात है कि इसमें हमें एक दीपक की तो आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। तो देखिए, अगर आप यह एक हल्दी वाला दीपक एकादशी वाले दिन अपने घर में जला देते हैं तो देखिए देवउठनी एकादशी का जो दिन है उससे पहले माता लक्ष्मी आपके इस वीडियो को जो भी लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे उसके जीवन में कभी दुख दर्द मत आने देना।
दोस्तों, इसकी महिमा कुछ ऐसी है कि जो व्यक्ति एकादशी के दिन में भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए पूजा करता है, उपाय करता है, भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी बहुत जल्दी अपने उस भक्त से प्रसन्न हो जाते हैं। और अगर आपने हल्दी वाले दीपक का उपाय कर लिया तो ऐसा आप मानकर चलिए कि भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी इतने ज्यादा आपसे प्रसन्न हो जाएंगे कि आपके जीवन की जो निर्धनता और गरीबी है उससे वह जल्दी से जल्दी आप आपके जीवन से दूर कर देंगे, क्योंकि हल्दी जो है ये भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी से जुड़ी है। हल्दी आपके जीवन में बहुत सारी जो आर्थिक तरह की समस्याएं होती हैं, जो आपके घर में पैसा नहीं आता है, पैसा रुकता नहीं है, पैसा बहुत ज़्यादा खर्च अगर आपका हो आता है, धन की बर्बादी अगर आपके घर में हो रही है, तब भी आपको विशेषकर ये हल्दी वाले एक दीपक का उपाय एक आदर्श वाले दिन जरूर करना चाहिए। देखिए, इसी के साथ आपको बता दें, इस बार देवउठनी एकादशी पर बहुत ही दुर्लभ संयोग का निर्माण हो रहा है। तो देखिए, आपको बता दें कि भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी को अगर आप जल्दी से जल्दी प्रसन्न करना चाहते हैं, अपने घर की गरीबी को जल्दी से जल्दी दूर करना चाहते हैं, तब आपको ये पहला उपाय करना है एकादशी के दिन। तो उपाय को करने के लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ लेनी है और किस समय उपाय करना है, तो देखिए, उपाय को करने के लिए आपको यहाँ पर लेना है एक चुटकी काला तिल, ठीक है न, बहुत ही जरा सा एक चुटकी काला तिल लेना है और एक ही चुटकी आपको लेनी है पिसी हुई हल्दी। अब आपको क्या करना है, आपने नहाने वाले जल में एक चुटकी हल्दी डालनी है और एक चुटकी काला तिल डालना है और आपको इस जल से स्नान करना है। तो देखिए, जब भी आप अपने जल में हल्दी डालकर, विशेषकर अगर एकादशी के दिन आप अपने जल में हल्दी डालकर स्नान करते हैं तो इससे होता क्या है, आपके जीवन में आपका जो भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा होता है, आपके पास जो पैसे आने के रास्ते बंद होते जा रहे हैं, जो आपके जीवन में निर्धनता बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है, जो आप अपने जीवन में बार बार असफल हो रहे हैं न, इन सारी चीजों से आप देखेंगे कि आप बाहर निकाल कर आ जाएंगे। आपके घर में आपके जीवन में पैसा आना शुरू हो जाता है, पैसा रोकना शुरू हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपकी कुंडली में गुरु की स्थिति बहुत मजबूत हो जाती है, जिसके बाद आप जिस काम को करते हैं उसमें आपको लाभ ही लाभ मिलता है। तो ये पहला उपाय है, एकादशी के दिन इस उपाय को आप जरूर करें। अब बात करेंगे दूसरे उपाय की। देखिए, जो दूसरा उपाय आपको बताने जा रहे हैं, इस उपाय को अगर आप एकादशी के दिन करते हैं तो आपकी सारी अधूरी मनोकामना को भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी पूरा कर देते हैं। तो ये उपाय भी आप विशेषकर करें। अगर कोई भी ऐसी बेस है, कोई भी ऐसी इच्छा है आपकी जो अभी तक अधूरी है, पूरी नहीं हो रही है, तो आपको भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है। ये दूसरा वाला उपाय एकादशी के दिन करके। तो देखिए, यहाँ पर उपाय को करने के लिए आपको लेना है तुलसी की लकड़ी। देखिए, बहुत सारे लोगों के घर में तुलसी का पौधा सूख जाता है और तुलसी की जो टहनियां होती है, है न, तुलसी की ठानी को आपको छोटा छोटा कर लेना है, ठीक है न, छोटे छोटे पार्ट में आप उसको तोड़ ले, डिवाइड कर ले। और फिर आपको क्या करना है, एक लाल कपड़े के अंदर टहनियों को रखना है। कितनी लेनी है आप दो ले सकते हैं, पांच ले सकते हैं, ग्यारह ले सकते हैं। अगर ग्यारह की संख्या हो तो बहुत उत्तम है। अब आपको क्या करना है, लाल कपड़े के अंदर रखना है और इसकी छोटी सी पोटली आपको बना लेनी है। आप सबसे पहले आप आपको क्या करना है, इस पोटली को भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी के चरणों में स्पर्श करना है, उनके चरण स्पर्श करना है। इसके बाद आपको ये पोटली अपने घर में या तो अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आपको इसको टांगना है, अंदर की तरफ टांगे, बाहर की तरफ नहीं, ठीक है न, या फिर से आप अपने घर के मंदिर में एक तरफ रख देंगे। देखिए, जब भी आप तुलसी की तनी जो होती है उन्हें अपने घर में कहीं पर भी रखते हैं और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते हैं कि मेरी यह विषय है, मेरी यह मनोकामना है, बहुत लंबे समय से अधूरी है, मेरे जीवन में निर्धनता है, गरीबी है, मेरे घर में सुख समृद्धि नहीं है, मेरे घर में क्लेश है। तो जिस प्रकार की भी आपकी समस्या होती है, जो भी आपकी मनोकामना होती है, उसे भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी पूरा कर देते हैं और आपके जीवन की निर्धनता और गरीबी तो कोसों आपके जीवन से दूर हो जाती है। जब भी आप तुलसी की लकड़ी का ये छोटा सा उपाय कर लेते हैं। एक आदर्श के दिन एक चीज आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है कि तुलसी का पौधा अगर आपके घर में सूख गया है तब आपको एकादशी के दिन उसकी लकड़ियों को नहीं निकालना है, क्योंकि एकादशी के दिन तो तुलसी की पत्तियों को भी नहीं तोड़ा जाता है। ये चीज विशेषकर आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। तो पहले से ही आप तुलसी के पौधे की अगर आपके पास टहनियाँ हैं तभी ये उपाय आप करें। दूसरी चीज की जिनके घर में तुलसी का पौधा हरा भरा है, है ना, बहुत सारे लोगों के पौधे सूख गए झाड़ों में, लेकिन बहुत सारे लोग बहुत अच्छे से रखते हैं और किसी किसी के घर में तुलसी का पौधा सूखता नहीं है तो उन्हें क्या करना है, उन्हें तुलसी के दो पत्ते लेने हैं, ठीक है ना, तुलसी के पत्ते लेने हैं। और आपको जब भी आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को भोग लगाते हैं, वैसे आप लगाते ही हैं हर बार अपने घर में तुलसी के पौधे पत्तों के साथ, लेकिन एकादशी के दिन विशेषकर आपको तुलसी के दो पत्ते शिवजी को उनके भोग में अर्पित करने हैं। जो भी आप उन्हें भोग लगाते हैं, जिस चीज का भी इसके साथ आपको तुलसी के दो पत्ते जरूर शिवजी को अर्पित करने हैं। एक चीज ध्यान रहे, भूल कर भी आपको इस दिन चावल खाने नहीं है और चावल का भोग भूल कर भी आपको किसी भी देवी देवता को नहीं लगाना है, ठीक है ना, क्योंकि चावल खाना इस दिन महापाप होता है, ऐसा बिल्कुल भी न करें, भूल कर भी आपको यह चीज नहीं करनी है। तो देखिए, जब भी आप तुलसी के दो पत्ते शिवजी को अर्पित करते हैं, उनके भोग में उन्हें देते हैं, तो इससे क्या होता है कि भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी आपसे बहुत ज्यादा प्रसन्न हो जाते हैं और आपके जीवन के चाहे जिस तरह के भी दुख हो, फिर आप अपने जीवन के वह दुख अगर भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी से कहते भी नहीं है ना, आपके बिना कहे ही आपके जीवन के सारे दुखों को दूर कर देते हैं।
चलिए अब बात कर लेते हैं एक चुटकी हल्दी डालकर दीपक आपको कहां पर लगाना है, उपाय को कैसे करना है और कैसे यह एक चुटकी हल्दी वाला दीपक आपके जीवन की निर्धनता को तो दूर कर ही देगा। माँ लक्ष्मी की ऐसी कृपा आपके ऊपर बस की आने वाली सात पीढ़ियों को भी न धन की कमी नहीं होगी। इतना ज्यादा भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी आपसे प्रसन्न हो जाते हैं। इस एक उपाय को करके देखिए। पहली चीज आपको बता दें कि हल्दी जो है यह आपके जीवन में बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजों को लेकर आती है, जैसे कि पैसे को बढ़ाने का काम करती है और आपके घर में धन आने के स्रोत अगर बंद हो गए हैं, धन आने का रास्ता अगर आपके घर में बंद होता जा रहा है उसे खोल देती है, क्योंकि आपके घर की नेगेटिव एनर्जी है, नकारात्मक ऊर्जा है, बुरी शक्तियां हैं, इन सारी चीजों को हल्दी दूर कर देती है, क्योंकि जहां पर हल्दी होती है वहां पर ये सारी चीजें रहती ही नहीं है। दूसरी चीज, हल्दी शिव मां पार्वती से जुड़ी है, तो भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी आपसे तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं। जब भी आप हल्दी का कोई उपाय करते हैं तो आपको पिसी हुई एक चुटकी हल्दी लेनी है और ये एक चुटकी पिसी हुई हल्दी आपको दीपक के अंदर डालनी है। शुद्ध देसी घी का दीपक आप तैयार करेंगे, गोल बाती लगाएंगे और फिर उसके अंदर एक चुटकी हल्दी आपको डालना है। अब देखिए ये हल्दी वाला दीपक आपको लगाना कहाँ पर है। ये दीपक अगर आपके घर में तुलसी का पौधा हरा भरा है और तुलसी का पौधा है तब तो आप तुलसी जी के पौधे के पास लगाएंगे। बहुत सारे लोग हैं जिनके घर में अभी तुलसी का पौधा नहीं है, कुछ लोगों का सूख गया या किसी किसी के घर में होता ही है, है ना? तो वो लोग क्या करेंगे, मंदिर में भी आप लगा सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास कहीं मंदिर है वहां भी आप लगा सकते हैं, वरना ये दीपक आपको अपने घर के मंदिर में लगाना है। तो देखिए, जब भी आप हल्दी का दीपक भगवान विष्णु मां लक्ष्मी जी के सामने या तुलसी जी के पौधे के पास लगाएंगे तब आपको उनका एक मंत्र है, उस मंत्र को आपको ग्यारह बार बोलना है। यह मंत्र सभी को आता ही है, अगर नहीं आता है तो आप इसे नोट कर लें। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का आपको ग्यारह बार जाप करना है, ग्यारह बार इसे बोलना है। अब देखिए, जो लोग मंत्र या नहीं रख पाएंगे या जिन्हें नहीं आता है वो भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का ऐसे ही स्मरण कर लेंगे, उनका ध्यान कर लेंगे और दीपक जला देंगे। बस इतना आपको करना है और कुछ भी नहीं करना है। ये उपाय आप करके देख लीजिए, आपके जीवन की जो निर्धनता है न, बहुत जल्दी आपके जीवन से दूर हो जाएगी। एक चीज और आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप दीपक तुलसी जी के पौधे के पास लगाएंगे, आपको जमीन पर दीपक नहीं रखना है, थोड़ी सी फूल की पंखुड़ियां रख ले या फिर कोई प्लेट रख ले, ठीक है ना। चावल आपको नहीं रखना है एकादशी के दिन, क्योंकि वैसे तो आप चावल रख सकते हैं लेकिन एकादशी के दिन आपको चावल दीपक के नीचे नहीं रखना है।
तो इस तरह से जब आप उपाय करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ करते हैं, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी के ऊपर विश्वास करते हैं, तो आपकी जितनी भी मनोकामनाएं होती हैं, जितनी भी निर्धनता होती है, उसे भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी दूर कर देते हैं।